प्रोटेस्ट की वज़े से एक लड़की के बॉइफ्रेंड को उठाकर एक कल्ड में डाल दिया जाता है उसे बचाने की लोग कुछ भी कर सकती है पर उसे बचाने बहुत ही जादा डिफिकल्ड था कैसमें उससेड हो पाएगी यह हम आज के हमार मुवी कॉलनिया यह 2015 की एक थ्रिलर रोमेंटी मुवी में देखेंगे यह मुवी एक ट्रू स्टोरी वर बेस्ट है जो इसे और भी जादा इंटरस्टिंग बनाती है अगर आपको वीडियो अच लगता है तो प्लीज से लाइक और कमेंट जरू कर दीजेगा अब बिना किस दरीके एक्समेंशन स्टा कड 1953 में प्रोटेस चल रहा था सालवड और वहां क्रणेट ऑबस्टो वहां का प्रेजिडयंट इसका नामें डेनियाल ऐसे प्रोटेस्टों कर रहा था तभी उसकी एरोस्टेस गर्डफरेंड वहाँ पर आ जाती है उसे सप्राइस देती है है हमारी और एक मैंड क्यारेक्टर है और इसका नाम है लीना ये दोनों एक दूसरे को ने कर बहुत ही खुश थे दोनों एक दूसरे के बहुत ही जादा प्यार में थे राग में प्रोटेस्ट करने वाले अपने फ्रेंड से मिलवाने के लिए डैनियल लीना को लेकर जाता है वहाँ पर डैनियल को भी स्पीश देने के लिए कहा गया और उसने एक बहुत ही अच्छी स्पीश दी एक्ष्वल में डैनियल इस कंट्रे से नहीं था बस सारी सिच्वेशन देखकर अब इसका पार्टो बन चुगा था डैनियल चादा था कि लिएना हमेशा उसी के साथ रहे एक दिन अजानक से उसे कौल आता है क्याता है कि आउगस्टो की आर्मी अंदर खुरसाई है जो भी लोग प्रोटेस्ट कर रहे थे उन सब को अरेस्ट कर रहे है तो जल्दी से उन्हें यहां से भागना पड़ेगा यह स्टीट पर आए तो स्टीट पर सरे आम लोगों को अरेस्ट किया जा रहा है इस अब देखकर डैनियल इसकी फोटो लेने लगता है वो इने सब को एक्सपोस करने वाला था इस तरीकी की फोटो लेते हुए आर्मी वालन उसे देख लिया जल्दी से अरेस्ट कर लेते ह इसके बाद एक open ground में उनने लाया गया अगुस्टो के लोगों ने प्रोटेस में से एक आदमी को अपने side पर कर लिया था प्रोटेस में जो भी लोग साथ दे रहे थे उन सब को अरेच करने का काम वो कर रहे थे याद में डैनियल को भी पहचान लेता है इसके बाद उसे एक ambulance में डार कर लेकर जाता है लीना इसका इसा नहीं थी तो उसे छोड़ दिया जाता है डैनियल को फिर बहुत टॉजर किया गया पूछते हैं यह तुम्हारे साथ और कौन था पर डैनियल कुछ भी नहीं बढ़ाता लीना फिर प्रोटेस के हेड के पास गई और सारी सिचुएशन समझाए वह यह ते कि डैनियल को हमें बचाना चाहिए प्रोटेस का एड़ गयता है यह डैनियल तुमसे मुझसे इस सब से प्रोटेस बहुत जादा बढ़ा है इसमें हमें सैक्रफाइस तो करना ही बढ़ेगा यह डैनियल की कुछ भी हेल्प नहीं कर सकते पर डैनियल कहा है इसके बारे में उन्होंने लीना को इनिफॉर्मेशन दे दी दूसरी दरफ डैनियल को बहुत ज़्यादा टॉर्चर किया जा रहा था उसकी पूरी मेंटल हालत खराब हो रही थी डैनियल जहाँ पर गया हुआ है इसके बारे में और भी इन्फॉर्मेशन निकलवाने के लिए लीना एक आदमे के पास जाती है उसे उसके लोकेशन में गरावता दी और कहा कि वो एक कल्ट है चो क्रिश्या निटी को मानता है तो वहाँ पर आसनी से घुष सकती हो एक बार तुम चली गए तो वहाँ से वापस आना बहुत ही जात मुश्किल है लीना का कैप्टन ने बहुत ही अच्छा फ्रेंग था तो गहती है कि एक विक में वापस आ जाओंगे और कैप्टन भी उसके लिए कवर करता है इसके बाद वो कलोनिया के लिए चली गए वो आपर एक बुड़ी औरत थी जिसका नाम तर गीजला गीजला सब लड़कों को कंट्रोल करती थी तो लीना को भी उसने अंदर ले लिया इसके बाद पॉल से मिलवाने किलों से वो लेकर जाती है पर एक छोटा सा बच्चा रोते रोते बहार आया या इस जगह अबर पॉल छोटे बच्चों को शोशन करता था वो जब लीना से मिला तो उसे पूछता है कि तुम्हीं जॉइन क्यों करना चाहती हो लीना कहती कि मैं बाकी वर्ल्ड से तंग आ चुकी हूँ मैं भी इस वेक को अपनाना चाहती हूँ मैं सिर्व आप के लिए यहाँ पर आई हूँ दौरती बहुत ही एक्साइड़े थी क्योंकि उसकी शादी होने वाली है यहाँवर आदमी और और औरतों को मिलना अलाओड नहीं है तो लीना ने पूछा कि यह कैसे पूसिबल है दौरती ने कहा कि कोई भी जब इंपॉर्टन आदमी आता है तो सब लोग एक दुसरे में मिल जाते हैं अपने हज़वें से ऐसे ही हो मिली थी पर उस बात को तीन साल हो चुके है पर एक दुसरे से बहुत ज़्यादा प्यार करते हैं इन्हें फिर एक गोली दी जाती है ज दौक्टर ने पॉल से कहा कि आवे पूरी तरीका से अपनॉर्मल हो जोगा है वाल कहता है कि मैं इसे कॉलनिय ले ले कर जाओंगा वहांपर कुछ ना कुछ तो एक काम कर पाएगा एक ज़म डानेंसे अवह करने का ठोंब पर पॉल के एक आदमी ने कहा कि हमारे कम्यूनिटी में बहुत ही जादा पाप है और इसी वज़े से आदमी उठा नहीं वोल्टा पॉल को और उपर चड़ा रहते हैं डैनल को एक फैक्टरी में एक आदमी के नीचे काम करने के लिए कहा जाता है एक दिन जिसना ने लिला से बात दी कहा कि तुम बहुत ही अच्छा कर रही हो मैंने देखा कि डॉरती तुमारे फ्रेंड बन गई है उसकी शादी होने वाली है और इसके लिए मैं बहुत ही खुश हूँ ये बात सुनने के बाद लीना ने सब कुछ बता दिया ये डॉरती किसके साथ शादी करने वाल औरतीय को बाहर जाता है कि कोई भी लड़की पाहर ना निकले उसने फिर गिजला को भुष भी माया फिसरे में अरसल से बूंचती है अरसल ने कहा कि कोई भी लड़की आगर रूल तोड़ती है तो वहाँ वर उसे लेकर जाते हैं अब लीना को डैनियल से फिर से मिलना था तो रूल तोड़ने के लिए इनके होली वाटर में उस फीम करती है उसे फिर रात में वो पॉल के पास लेकर आते है आज रात डैनियल यहां नहीं था क्योंकि फैक्टरी में छुप किया था वो रात में यहां से निकलने की कोशिश करता है वो एक इलेक्ट्रिक फेंस के पास आया शौक लगने की वज़े से वही पर नीजे गिरकर भेभुश हो जाता है अलाम की वज़े से सब लोग डैनियल को ढूनने के लिए निकल गए थे लिना को सजा नहीं होती सब को लगता है कि डैनियल औरेटी अबनॉर्वल है तो कोई उस पर शक भी नहीं करता अब इसके बाद हम देखते हैं कि आउगस्टो की सरकार आ चुकी थी और गवर्मेंट का एक बहुत ही इंपॉर्टेंट आत्मी पॉल से मिलने के लिए आ रहा था इनकी परेडों थी है चाब और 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 आत्मी एक साथ मिल सकते हैं लिना हर जगा पर डैनियल को ढून रही थी और फाइनल उसे देख लेती है इन दोनों ने एक दूसरे के हाथों में हाथ लिया है लिना के बास उनका एक फोटो था तो उससे उदे देती है लिना खेती कि आज राद मेरी ड्यूटी है वहाँ पर मुझे मिलना यह government official यहाँ पर आय हुए थे क्योंकि Paul कलोनिया के लोगों से weapons बनवाता है एक bomb में उन्होंने बनवाय हुआ है इस सब कुछ इस government को चाहिए था government official ने कहा कि gas bomb को हम test कैसे करे तो Paul को idea आता है यह Daniel already abnormal है उस पर हम test कर सकते हैं राद में लिना और डैनियल मिले डैनियल को बुरा लग रहा था कि उसकी वज़े से लिना यहाँ पर है और लिना गयती है कि मैंने खुद तुम्हें बचाने के लिए जॉइन किया था डैनियल को बंकर से बाहर निकलने का रास्ता पता चल गया अगले दिन पॉल लिना को बुलाता है उसने कहा कि Arsal मुझे कुछ अलग-अलग रही है तुम उसकी फ्रेंड हो तुस्पर नज़द रखना लिना ने फिर अरसल से बात कि और कहा कि तुम यहाँ बर हो क्यों इसके ब्लड टेस्ट वेगरा कराकर कल उस पर बॉंब वो टेस्ट करेंगे आज डैनियल और लीना दोनों फिर से मिलें डैनियल लीना से कहता है कि आज रात ही हमें यहां से निकल जाना पड़ेगा उसमें बंकर की फोटो जेगरा लिया इस वो पॉल का सारा ओपरेशन एक्स आज रात जीजला अर्सल को लिना के पास लेकर आए अर्सल के दिक मुझे बताए कि पॉल ने तुम्हें मुझे पर नजर रखने के लिए का आया मुझे यह भी बताए कि तुम यहां से भागने वाली हो एक्च्छन में चल गया रहा है अर्सल प्रेगनन थी पर उसके बॉ पॉल के पास लेकर आया जाता है उसे कुछ भी बताती ने तो पॉल उसे पनीश करने वाला था पर तभी डैनियल वहाँ पर पहुच गया वह फिर से ढोंग करता है क्यों एपनॉर्वल है पर उसने कहा क्यों पिक्चर मैंने आल्रेडी कही पर देगी थी मेरा बॉस अपने राप की डूटी पर चली जाती है उसके साथ अरसल भी थी तो डैनियल दोनों को लेकर नीचे बंकर में आ जाता है यह जल्दी से वहाँ से निकलने लगते हैं पर आगे पानी भरा हुआ था अरसल पाने से डरती थी पर फिर भी उसकी मदद करकर उसे वहाँ से निकाल लेत जैसे उपर आये तो कॉलनी के बाहर थे अरसल खुश होकर बाहर जायन लगती है पर वहाँ पर ट्रैस पिछाए हुए थे एक रसी से टकराने की वज़े से गुलिया जलती है और अरसल की वही पर डेथ हो गई लीना को इसके लिए बहुत ही बुरा लगता है वो अपने इंहिं आस-पवनवे और उन्हें यहां से निकालने वाले थे पर नेश फ्लाइट है अगले वीक है पैरलल में록ल्य की एक एंपलॉई पौल को प्राइथ है लीना को बढ़ा खांग तो जल्दी से जल्द हाँ से उन्हें निकलना था वह अपने कैप्टन फ्रेंड का शेड दैनियल को लेकर जाता है खुफिया रास्तों से उसे एरपोर्ट तक लेकर गया पर तब तक पॉल वहाँ पर पहुच चुगा था पॉल और उसके आदमें इनका पीछा करते हैं पर क्याप्टर ने लीना और डैनियल को भागता देख लिया फ्लाइट को लेट हो रहा था पर कर दी जाती है एक्चुल में कैप्टन अब लीगली उट नहीं सकता पर लीना के लिए रिस्क लेता है प्लेन उड़ा कर इने बजा कर वो लेकर गया डैनियल ने जो फोटोस निगा ली थी इस वज़े से पॉल को ऑपरेशन एक्सपोज हो गया उसे अरेस्ट कर लिया गया और उसकी डेग भी प्रीजन में हुई इसी के साथ आज के हमारी ट्रू स्टोरी पर बेस्ट एंड हो जाती है यह मूवी आखिर में हमें बदा कर जाती है कि सचे प्यार की हमेशाद जीत होती है मुझे तो इस मूवी में पाइलट फ्रेंड का गैरेक्टर बहुत ही झाल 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 झाल